आज के वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए ट्रू कॉलर के बारे में कुछ जानकारी जो की शायद काफी लोग पहले से जानते होंगे और कुछ लोग जो है इस वीडियो को देखने के बाद जान जाएंगे देखते रहे ये इस वीडियो को और सब्सक्राइब को कॉल आते हैं जिस वज़े से अम लोग कभी कोई ज़रूरी काम कर रहे होते हैं और अचानक किसी का कॉल आ जाता और फिर क्या तो लोग्ते लिए आप के लिए फ्री आफर है इस तरीके की को आज बन कर सकते हैं हमेशा के लिए लेकिन जब तक आपके मॉबाइल में ये तब तक , इस तरह के सभी call को आप ब्लॉग कर सकते हैं बहुत इजी ली इस एप के साथ , इस एप को लाखो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और मेरे होले से इस वीडियो को देखने वाले भी बहुत से लोग इस एप को इस्तेमाल कर रहे होंगे और शायद कुछ लोग नहीं कर रहे होंगे क्योंकि उन्हें पता ना हो लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास एक स्मार्टफॉन है एंड्रोइड मुबाइल है तो आप इस एप को जरूर इंस्टॉल करें यह बहुत काम आएगा आपके आपको पता चल जाता है कि आपको कॉल करने वाला कौन है और कहां से कॉल किया जा रहा है आपके पास अगर वो कॉल करने वाला आपका जानकार है आप चानते हैं तब तो ठीक है अगर अगर कोई फालतू का कॉल आ रहा है तो आप उसे उस नंबर को ब्लॉक कर सकते हैं उसी टाइम तो आगर आपने किसी नमबर ब्लॉक कर दिया है तो अगर वो फिर आप कॉल करता है तो कॉल करने के बाद एक बारी ring होगा एक बारी notification आएगा इसके बाद ring नहीं होगा जिससे आप को पता चल जाएगा कि आपने जिसे ब्लॉक किया था वो आपको कॉल कर रहा है इस app के कुछ और फीचर्स हैं जिने आप कुछ अमाउंट पे करने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं मैं खुद इस app को काफी लंबे समय से इस्तेमाल कर रहा हूँ और काफी अच्छा है कुछ नंबर मैंने ब्लॉक कर रहे हैं जो कि आते रहते हैं जैसे कि कुछ ओफर्स को लेकर या फिर कुछ और तरह के जैसे आपके पास कई बारी कोई कस्टमर केर से कॉल आता है ट्रू कॉलर ने एरटेल के साथ कॉन्टेक्ट किया है जिससे कि बिना इंटरनेट यूज करने वाले लोगों के पास भी इस तरीके की इंफर्मेशन आ जाए कि जो कि अभी नहीं आ रही है अभी जिसके पास इंटरनेट है सिर्फ वो ही जान सकता है कि कौन उसे कॉल कर रहा है अदरवाइस वो नहीं जान पाएगा कि कौन कॉल कर रहा है लेकिन एटल और टू कॉलर साथ में मिलकर काम करने वाले हैं जिससे की बिना इंटरनेट के भी इंफर्मेशन आ जाएगी कि कॉल कहां से हो रहा है और कौन कर रहा है इसके साथ ही में आपको इस्क्रीम पर दिखाना चाहता हूँ कि पहले टू कॉलर का जो लोगो था और अब जो टू कॉलर का लोगो है किस तरीके का दिख रहा है सिर्फ लोगो च्एज हुआ है दोनों लोगों को धियान से देख लीजिये इं तोनों लोगों को देखने के बाद आप लोग कन्फ्यूज ना हो कि कहीं दूसरी को आया नहीं है यह वही एप है बस इसका लोगो चेंज हुआ है अभी बाकी काम यह बिलकुल परफेक्ट कर रहा है बाकों लोग इसे इस्तिमाल कर रहे हैं तो मुझे उम्मीद है कि यह काफी और लोगों को पसंद आएगी है तो अगर आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं यहां पर लेकर आता हूँ कुछ ऐसी इंफोर्मेशन जो कि शायद किसने किसी के काम जरूर आते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में See you again